Hello friends, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग दोस्तों? इलेवन इलेवन के बाद से एनर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है, ठीक है। And I am so happy for all of you कि असेंशन के जो एनर्जी चल रहे हैं और जिस तरह से डी एफ्स ने अपने आप को प्रूव किया है और अपने आप को आगे लेकर आए हैं, उसके लिए ऑल ऑफ you आप सब बधाई के हकदार हो, क्योंकि बहुत अच्छे एनर्जी 2021 पूरा जो डी एफ्स ने शो किया है, उसके बाद से जो आपका असेंशन हुआ है वो एक नेक्स्ट लेवल जो है अब जाने वाला है, ठीक है। तो उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छे से आप अपने जर्नी को कंप्लीट कर पाएँ, ये मेरी हमेशा से कामना रहती है आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे नीड ऑफ the day अभी जो है केवल वो बताती हूँ आपको। तो अभी जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो रखा है वो ये है कि अगर आपके, आप में से कुछ लोगों को अगर क्राउन में पेन है तो आपको अपने क्राउन चक्र पे वर्क करना है, ठीक है। आपके अगर, अगर जिन लोगों को है क्राउन में प्रॉब्लम, ठीक है, क्योंकि एकदम से एनर्जी शिफ्ट की वजह से हो सकता है और हो रहा है बहुत सारे लोगों को, तो आपको अपना अभी ये टाइम भी ऐसा है ना, तो अभी आपको बिल्कुल अपना क्राउन पे वर्क करना है। और सेकंड थिंग है कि आ, बहुत ज़्यादा हार्ट पल्पिटेशन होना या फिर हार्ट बीट एकदम से बढ़ जाना, ठीक है, या फिर आपका जो है हार्ट में जिसको कहते हैं आप एक अनजाना सा फियर, ठीक है, फियर ऑफ अननोन भी कह सकते हो इसको, तो वो मतलब एक जिसको कहते हैं ना धड़कना, तो उस टाइप की जो फीलिंग होती है, ठीक है, मतलब रेस्टलेसनेस हार्ट के अंदर, हार्ट चक्रा के अंदर अगर आपको फील हो रही है तो आप अपने हार्ट चक्रा पे वर्क करिएगा। और नेक्स्ट थिंग है आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी, अभी जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ हुई पड़ी है all the for all the divine feminines, मुझे मैं तो कहती हूँ जितने लोग देख रहे हैं कर ही लीजिए, ठीक है। तो आप अपना D M D F balancing पे एक बार ज़रूर वर्क करिएगा, ठीक है। अगेन चाहे आपने बहुत अच्छे से चाहे बैलेंसिंग कर भी रखा है तो भी आप करिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है इमोशनल अप्स एंड डाउन्स इस टाइम पे आपको फील हो रहे होंगे, ठीक है। मूड स्विच होता है एकदम से और आपका एकदम से सडनली आपका मैस्कुलिन बहुत ज़्यादा हावी हो जाता है। Sometimes you are so practical, आप अपना इतना फोकस्ड, इतना अपना जो है ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू रख के चलते हो कि आ, मतलब अब आपको जर्नी के बारे में नहीं सोचना है, ठीक है। तो आ, आपको मतलब समटाइम्स आपको इतना इम्बैलेंस आ जाएगा कि आपको लगेगा कि नहीं, आपको जर्नी के बारे में कुछ नहीं सोचना, आपको इसके बारे में कुछ नहीं सोचना, आपके अपने लाइफ में बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ फोकस करना है। तो it means कि आपका मैस्कुलिन एनर्जी हाई हो रहा है, ठीक है। You will try to avoid your masculine अगर आप रेगुलर टच में हैं या किसी तरह के आप जो है किसी भी तरह के टर्म्स पे हैं, आप लोग टच में हैं, तो आप कोशिश करेंगे कि आप अपने, अगर आपको लग रहा है कि आप अपने मैस्कुलिन को अवॉइड करें, उनसे आपको डिस्ट्रैक्शन फील हो रहा है। सेकंड थिंग, आपका हाँ तो आपका मैस्कुलिन जो है वो हाई हो रहा है, ठीक है। फिर अचानक से एक ऐसे इमोशनल जो है आपका जिसको कहते हैं अपहेवल आता है कि उतार चढ़ाव आता है इमोशनली, कि समटाइम्स आपको ये लगता है कि आपको क्यों जो है इतना पेन मिला, इतना दर्द मिला, या फिर समटाइम्स आप बहुत ज़्यादा क्राइंग में चले जाते हो, तो it means कि it shows that आपकी फेमिनाइन एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई हो रही है। तो यहाँ पे क्लियरली ये पता चलता है कि अगर इस तरह के अप्स एंड डाउन्स, इस तरह के मूड स्विंग्स अगर आपको आ रहे हैं तो क्लियरली ये शो करता है कि आपको D M D F balancing एक बार के लिए अपने कर लेने चाहिए अच्छे से, ठीक है। तो इस पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है हो रखा है इस टाइम पे D M D F balance करना, क्योंकि शिफ्ट्स की वजह से बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स आ रहे हैं, एनर्जी जो है वो बिल्कुल स्टिल नहीं रह पा रही है, ठीक है। बहुत ज़्यादा या तो ऊपर जा रही है या तो बहुत ज़्यादा डाउन जा रही है, तो आपको ये फील हो सकते हैं टाइम टू टाइम, और हो रहे हैं बहुत सारे लोगों को। जो आजकल जितने भी लोग आ रहे हैं वो यही शिकायत कर रहे हैं कि उनको समटाइम्स तो ऐसा लगता है उनको कि ये जो है सब एक ड्रामा टाइप है और इल्यूज़न है और ऐसा कुछ नहीं है और मुझे इस सबको छोड़ के अपनी ज़िंदगी पे ध्यान देना है। और समटाइम्स ऐसा फील होता है कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो इमोशनल एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा हाई हुई पड़ी है। तो ये क्लियरली शो कर रहा है कि आपके D M D F balancing में कहीं ना कहीं कमी है, तो उसको बैलेंस कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। और अपने जो मैंने आपको बताया कि क्राउन चक्रा और अपने हार्ट चक्रा पे अच्छे से वर्क करिए। तो यही थे अभी तक के लिए energy update. Thank you so much for listening दोस्तों, और अगला वीडियो मैं बहुत अच्छा आपके लिए लेने लेके आने वाली हूँ।